Krishi Darshan कार्यक्रम में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। किसान साथियों, आज के कार्यक्रम में जानेंगे कि उत्तम बीज उत्पादन कार्यक्रम कैसे लें और साथ ही उत्तम बीज का भंडारण कैसे करें, क्योंकि जब भी किसान साथी फसलों की बुआई करते हैं तो उन्हें बीज खरीदना पड़ता है। तो अगर आप बीज उत्पादन करते हैं तो बेहतर है आप उत्तम क्वालिटी का यानी उत्तम गुणवत्ता का बीज खुद भी उत्पादित कर सकते हैं और उसे सुरक्षित भंडारण भी उसका कर सकते हैं। आज के कार्यक्रम में इसी विषय पर विस्तार से जानकारी देने के लिए हमारे बीच मौजूद हैं डॉक्टर मनोहर राम चौधरी। आप सहायक प्राध्यापक हैं और साथ ही बीज उत्पादन कार्यक्रम के विशेषज्ञ भी हैं। सर, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप श्री कर्ण नरेंद्र कृषि महाविद्यालय जोबनेर से पधारे हैं। सर, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान साथियों, अगर आपकी समस्या है, बीज उत्पादन कार्यक्रम लेना चाहते हैं या इससे जुड़ी हुई बीज उत्पादन से जुड़ी हुई कोई समस्या है उसका समाधान चाहते हैं तो आप कार्यक्रम में फ़ोन कर सकते हैं।
नमस्कार।
हमारे फ़ोन नंबर है दो सात शून्य चार नौ नौ नौ, दूसरा फ़ोन नंबर है दो सात शून्य चार शून्य नौ आठ और जयपुर का एस टी डी कोड है शून्य एक चार एक। तो डॉक्टर साहब, सबसे पहले हम यही जानना चाहेंगे कि जो किसान साथी बीज उत्पादन से परिचित नहीं हैं वो क्या समझें कि बीज उत्पादन कार्यक्रम क्या है?
देखिए किसान भाइयों, सबसे पहले जो बीज उत्पादन है वो हमारा वैज्ञानिक विधि से उत्पादित किया हुआ बीज है, जिसके तहत हम किसान भाई दो महत्वपूर्ण चीज़ों का ध्यान रखते हैं।
हम्म।
एक तो उसके अंदर आनुवंशिक शुद्धता बनाए रखते हैं जिससे वो प्योर हो, और दूसरा उसके अंदर जो भी उस फसल अवशेष होते हैं या कंकड़ पत्थर होते हैं उनको साफ करने के लिए उसकी भौतिक शुद्धता होती है।
हम्म। हम्म।
तो ये दोनों शुद्धता से तैयार करके जो हम ध्यान रखते हुए बीज उत्पादन करते हैं वो बीज होता है जो कि हमारी सिम सादा हम जो फसल उत्पादन करते हैं उससे ये उसको अलग करता है,
यानी अनाज का जो फसल उत्पादन किसान साथी करते हैं, बीज उत्पादन उससे अलग है, उसे विशेष तरीके से किया जाता है।
अलग है जी। इसमें
अब जानना चाहेंगे कि क्या ये सही समय है बीज उत्पादन लेने वाले जो किसान साथी हैं उनके लिए तैयारी करने का?
जी जो भी किसान भाई बीज उत्पादन करना चाहते हैं उन किसान भाइयों के लिए खरीफ फसल जो अब हमारी सीजन आ रही है उसमें बीज उत्पादन करने के लिए सबसे उत्तम समय है। इसके तहत जो भी किसान भाई बीज उत्पादन करना चाहता है वो राजस्थान राज्य बीज निगम या राष्ट्रीय बीज निगम के जो हमारे आउटलेट है वहाँ पे या कहीं पे भी कृषि जो हमारे ई मित्र हैं वहाँ पे जाकर के अपना पंजीकरण करवा करके और वो बीज उत्पादन कर सकता है।
हम्म।
इसके लिए किसान भाई को चार चीज़ें अपने साथ में रखनी होगी।
जी।
एक उसको अपना आधार कार्ड, एक पासपोर्ट साइज की फ़ोटो, एक जिस ज़मीन पे वो खेती करेगा उसकी जमाबंदी और एक हाथ से बनाया हुआ उस खेत का नक्शा।
हम्म। हम्म।
ये चारों चीज़ें लेकर के किसान भाई अपने बीज उत्पादन के हेतु पंजीकरण करवा सकता है, चाहे वो ई मित्र पे जाके करवा सकता है, और ई मित्र पे नहीं जाता है तो उसके जो भी संबंधित कृषि पर्यवेक्षक हैं और सहायक कृषि अधिकारी जो हमारे क्षेत्र में रहते हैं उनसे संपर्क करके भी वो किसान भाई बीज उत्पादन कार्यक्रम ले सकते
जी जी। हम्म। जी। जी, मनोहर जी, ये तो बात हुई रजिस्ट्रेशन की, लेकिन किसान कौन पात्र होंगे जो बीज उत्पादन कार्यक्रम ले सकते हैं?
हैं। जी, इसके लिए हमारे को जो भी बीज उत्पादन करना चाहते हैं तो एक गांव में कम से कम पाँच किसान या जो किसान बीज उत्पादन कर रहे हैं उसमें कम से कम दस एकड़ ज़मीन होनी चाहिए, वो इसके लिए पात्र है।
हम्म। हम्म। जी।
यदि एक जिन कई किसानों के पास में ज़मीन छोटी छोटी है तो वो पांच किसान इकट्ठा होकर के बीज उत्पादन कार्यक्रम कर सकता है, या फिर कोई बड़े काश्तकार है जो कम से कम दस एकड़ बीज उत्पादन कर सकते हैं, वो बीज उत्पादन ले सकते
जी। जी, जी। और एक बात और हमने सुनी है कि अगर किसान साथी समूह में, जैसे किसान साथी अपना समूह बनाकर अगर बीज उत्पादन लेते हैं तो उसका मुनाफा उन्हें ज़्यादा होता है, तो इस बारे में आप थोड़ा सा बताएं।
हैं। जी, उस यदि किसान बीज उत्पादन समूह बना करके लेना चाहता है तो प्राइवेट कंपनियां हैं और जो भी हमारी पब्लिक सेक्टर के जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो सब उस गांव में जाकर के बीज उत्पादन करना चाहेंगे, क्योंकि जैसे जैसे बीज उत्पादन बढ़ता जाएगा तो सारे किसान अवेयर होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा बीज उत्पादन कर हो सकेगा और उसके लिए फिर उनको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
समूह में रहेंगे तो एक दूसरे आपस में डिस्कस करेंगे तो हर एक चीज़ के बारे में बताएंगे कि कितना हमें आइसोलेशन डिस्टेंस रखना है, रोगिंग करते समय हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, बीज की हम जब बुआई करेंगे बीज उत्पादन के लिए तो उसमें किसी भी प्रकार का मिक्सचर नहीं हो उसका ध्यान रखना है।
जी। हम्म। हम्म।
साथ ही जब वो उस फसल को हार्वेस्ट करेंगे तो उस समय भी वो रहेगा।
हम्म।
प्लस जो भी बीज उत्पादन किया जाता है किसान भाइयों के द्वारा उसमें पहले निरीक्षण करते हैं तो उस निरीक्षण के लिए उनको भी आसानी रहेगी।
हम्म।
तो समूह में बीज उत्पादन करने का तो बहुत अच्छा फायदा किसान भाइयों के लिए।
जी, जी। और अगर अकेला किसान करना चाहे बीज उत्पादन तो क्या उसका रजिस्ट्रेशन संभव है?
उसका रजिस्ट्रेशन जब संभव होगा जब वो दस एकड़ से ऊपर का बीज उत्पादन कार्यक्रम लेगा और ज़्यादा होगी, और उसके लिए फिर उसको जब उसका निरीक्षण करवाना होगा तो उसको अपने खर्चे पे उस अधिकारी को लेकर के आना पड़ेगा और निरीक्षण करवाना पड़ेगा।
जी, जी, मात्रा ज़्यादा होगी उसकी। जी। हम्म। तो इससे बेहतर है कि अ, सहयोग मिले क्या दूसरे किसान साथियों के साथ मिलकर बीज उत्पादन कार्यक्रम की लिया जाए।
जी, बीज उत्पादन कर
जी, डॉक्टर साहब एक बात और जानना चाहेंगे, बीज उत्पादन कार्यक्रम लेने के लिए क्या खेत की कोई विशेष तैयारी की भी आवश्यकता है, क्योंकि ये समय है खेत को तैयार करने का भी, तो इस बारे में भी जानेंगे आप।
खेत, बिल्कुल। देखिए जो बीज है वो हमारा क्या है कि एक तो उत्तम है।
हम्म।
उत्तम क्यों है कि एक तो उसमें रोग नहीं है, कीड़ा नहीं है और उसको हम उपचारित करके बोते हैं।
हम्म।
तो अभी जो किसान भाई खेत की तैयारी कर रहे हैं तो एक तो हम फसल उत्पादन करते हैं, लेकिन बीज उत्पादन के लिए हम ये चाहते हैं कि हमारा खेत जो हो साफ सुथरा हो, तो उसके लिए किसान भाई अभी जुताई कर दें ताकि उसके अंदर कोई भी रोगाणु और कीटाणु मौजूद है वो साफ हो सके, इस इतनी गर्मी के अंदर वो मर सकते हैं।
हम्म। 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 जी, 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 ये बहुत अहम है। दूसरा, अगर करना है बीज उत्पादन कार्यक्रम तो क्या शुरुआत करने से पहले कोई प्रशिक्षण ले लेना चाहिए ताकि वो सही विधि से बीज उत्पादन कार्यक्रम ले सके?
जी, हमारे यहाँ पे कृषि विज्ञान केंद्र होते हैं जहाँ पे बीज उत्पादन कार्यक्रम की ट्रेनिंग दी जाती है किसानों को तीन दिन की, जिसमें उनको सारी जानकारियाँ दी जाती है कि आप किस खेत का चयन करेंगे और कहाँ से बीज लेंगे हम्म।
हम्म। जी।
और उसकी बुआई करते समय क्या जानकारी ध्यान में रखनी है और जब वो बुआई हो गई तो उसके अंदर किन किन चीज़ों का छिड़काव करना है और बढ़िया बीज बनाने के लिए कितना डिस्टेंस रखना है, ये सारी जानकारी हमारे कृषि विज्ञान केंद्र के द्वारा एक स्पेशल ट्रेनिंग चला करके दी जाती है और वो इस समय चल रही है।
जी जी।
वो अगले दो महीने तक हर शनिवार को कृषि विश्वविद्यालय में और केवीके के अंदर दी जाती है।
तो मतलब जो किसान साथी ये कार्यक्रम देख रहे हैं, आपके नज़दीकी जो भी कृषि विज्ञान केंद्र है आप वहां जाकर संपर्क कर लें, या फिर आपके जो नज़दीकी कृषि पर्यवेक्षक हैं आप उनसे भी संपर्क करके इस तरह के प्रशिक्षण की आप जानकारी ले सकते हैं और प्रशिक्षण के लिए आप वहां चले जाएं ताकि प्रशिक्षण लेकर आप भी बीज उत्पादन कार्यक्रम ले सकते हैं। डॉक्टर साहब, बीज उत्पादन कार्यक्रम लेना ही क्यों है? क्योंकि ये बहुत सुविधा है, प्रमाणित बीज खरीदा, उपचारित किया और बुआई कर दी, तो बीज उत्पादन से क्या फायदा है कि किसान बीज उत्पादन करें?
देखिए, किसान भाई जो भी बीज उत्पादन करेंगे तो बीज उत्पादन में जो अभी हमने बताया कि उसको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट करने पड़ते हैं, जैसे रोगिंग करनी पड़ रही है और उसके अंदर उसकी थ्रेसिंग भी हमें सही करनी है।
जी। हम्म। जी।
तो इसलिए कोई भी आदमी बीज उत्पादन करेगा तो जैसे सरकार ने अलग अलग फसलों के ऊपर अलग अलग प्रीमियम घोषित कर रखे हैं और वैसे ही जो प्राइवेट कंपनियां हैं वो लगभग एक हज़ार रुपया पर क्विंटल से लेकर के पाँच हज़ार रुपया पर क्विंटल अलग अलग फसलों अनुसार प्रीमियम देती है किसान को।
हम्म।
तो अब हमारा तो यही रहता है कि हम किसान को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा दें। तो यदि किसान सामान्य फसल उत्पादन करता है तो उससे ज़्यादा वो बीज उत्पादन करके ज़्यादा मुनाफा कमा सकता है, इसलिए किसान भाई को बीज उत्पादन करना चाहिए।
हम्म। हम्म। खुद भी बीज उत्पादन करके बीज विक्रेता बन सकते हैं ताकि वो ज़्यादा मुनाफा ले सकें।
जी, उसके लिए तो उनको लाइसेंस लेना पड़ेगा, लेकिन वो बीज किसी भी संस्था से जुड़ करके और बीज उत्पादन करके अच्छा लाभ कमा सकता है।
जी। जी, ये बहुत ही अहम जानकारी आप दे रहे हैं। देखिए, बीज उत्पादन कार्यक्रम सिर्फ बीज उत्पादन इसलिए नहीं करना है कि आपको अच्छी गुणवत्ता का बीज चाहिए, आप मुनाफा अगर ज़्यादा लेना चाहते हैं तो भी, क्योंकि बाजार में गुणवत्तापूर्ण उत्पादन जो है उसकी मांग अधिक होती है और उससे ही मुनाफा भी मिलता है। तो बेहतर है आप बीज उत्पादन की पूरी जानकारी लेने के बाद इस कार्यक्रम को आप अपनाएं ताकि आप ज़्यादा मुनाफा ले सकें। अब हम जानना चाहेंगे इसकी प्रक्रिया क्या होगी, क्योंकि ये तो जान लिया हमने कि रजिस्ट्रेशन भी करना है, इसके लिए ये दस्तावेज चाहिए, लाभकारी भी है, लेकिन इसकी प्रक्रिया क्या होगी बीज उत्पादन की, वो पहली सीढ़ी क्या है जहां से बीज उत्पादन कार्यक्रम शुरू होता है?
जैसे ही किसान भाई बीज उत्पादन कार्यक्रम लेना चाहता है तो हमने कहा कि पंजीकरण करवाना होगा।
जी।
जैसे ही वो पंजीकरण करवाएगा उसके बाद में उसको संपर्क करना है कि जहाँ से, जैसे मान लीजिए मैंने राजस्थान राज्य बीज निगम के यहाँ पे पंजीकरण करवाया तो वहाँ पे मुझे संपर्क करना है कि जब भी उससे ऊपर की अवस्था का बीज उपलब्ध हो जाए, वहाँ से बीज लेना है।
जी। हम्म।
बीज लेने के बाद में जिस खेत का हमने सिलेक्शन किया है उस खेत में बीजाई करनी है।
हम्म।
बीजाई करने के बाद में जैसे ही वो फसल हमारी फूल अवस्था पे आ जाएगी, उस अवस्था पे आने पे वहाँ से अधिकारी आएंगे, उसका निरीक्षण करेंगे।
ये तो वो अवस्था हुई जहां पर फसल बड़ी होगी।
बड़ी होगी।
हम अभी की बात करते हैं, खेत अगर तैयार करना है तो विशेष क्या सावधानी बरतनी है, क्या भूमि का और मिट्टी का और पानी की जांच करवानी है, क्या इसमें खाद उर्वरक कैसे होने चाहिए, वो भी हम जानना चाहेंगे।
बिल्कुल। रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद ही किसान भाई के पास फ़ोन आएगा कि आपको यदि बीज उत्पादन करना है इस फला फला क्रॉप का, तो उसके लिए पहले आप अपनी ज़मीन की और अपने पानी की जांच करवा लें, क्योंकि जब वो जांच करवा लेगा और उसके लिए उचित होगा तो ही वो संस्थाएं उसको बीज उत्पादन कार्यक्रम देगी।
जी। हम्म। मतलब सबसे पहली सीढ़ी है मिट्टी और पानी की जांच करवा ली जाए ताकि कौन सी फसल का बीज उत्पादन लिया जा सकता है उस मिट्टी में।
कि जांच करो, बीज उत्पादन वो दी जाएगी।
जी जी।
और फिर उसके बाद में किसान भाई को वहाँ से बीज प्राप्त करना है, क्योंकि जब जो बीज उत्पादन करेंगे उसमें एक चेन बनी हुई है। सबसे पहले हम प्रजनक बीज उत्पादन करते हैं, उसके बाद में आधार बीज उत्पादन करते हैं, फिर प्रमाणित बीज उत्पादन करते हैं।
हम्म।
तो ये बीज पहले किसान भाई को वहाँ से लेना होगा, वहाँ से लेने के बाद में उसकी बिजाई करनी होगी।
हम्म। ये बीज निगम से मिलेगा या फिर अधिकृत विक्रेता से मिलेगा?
नहीं, ये जो बीज उत्पादन कार्यक्रम करना है ये बीज निगम से ही मिलेगा, चाहे राष्ट्रीय बीज निगम से ले, चाहे राजस्थान राज्य बीज निगम।
जी जी, इस पर जी, इस पर मैं और भी विस्तृत जानकारी और लूंगी आपसे। किसान साथी हमारे साथ जुड़ गए हैं। हेलो। हेलो।
हाँ जी नमस्कार जी।
हाँ जी नमस्कार, कृषि दर्शन कार्यक्रम में स्वागत है आपका। महावीर जी पूछिए अपना सवाल।
मैडम मैं तो ये पूछ रहा था ये पूसा पूसा संस्थान है जो सरकारी है ना?
पूसा, हाँ जी, पूसा संस्थान सरकारी संस्थान।
हाँ तो इसका मतलब बीज आज तक हमने मिला नहीं है।
आप आप बीज खरीदना चाहते हैं?
जी पूसा कंपनी का बीज लेना चाहता हूँ सर तो।
देखिए ये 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 जानकारी आप अपने नज़दीकी जो कृषि पर्यवेक्षक हैं एक बार आप उनसे संपर्क करें ताकि जो भी सरकारी सिस्टम है उसकी पूरी जानकारी वो आपको दे पाएंगे। फिर भी अगर आप कोई किस्म खरीदना चाह रहे हैं तो किस्म की जानकारी डॉक्टर साहब हमें दे सकते हैं। सर, किस्मों की अगर किसान साथी जानकारी लेना चाहें।
जी, जो भी किस्म अपन किसान भाई ये जैसे पूसा की बात कर रहे हैं तो पूसा हमारे न्यू दिल्ली के अंदर संस्थान है, वहाँ के से जो भी विकसित किस्में हैं वो किसान भाई लेना चाहते हैं तो एक तो वहाँ पूसा के अंदर बीज विक्रय आउटलेट बना हुआ है, वहाँ से संपर्क करके ले सकते हैं, या फिर जो भी हमारा प्रमाणित राष्ट्रीय बीज निगम है वो पूसा की समस्त किस्मों का बीज उत्पादन करती है और वो प्रमाणित बीज किसानों को देती है, तो वो रास्ता राष्ट्रीय बीज निगम से संपर्क करके भी ये बीज ले सकते हैं।
जी। जी जी। जी। ले सकते हैं। और इसकी पूरी जानकारी आपके स्मार्टफोन पर है, आप अगर सर्च करेंगे तो नेट पर इनकी वेबसाइट से भी आप जानकारी ले सकते हैं। हम बीज निगम की ही हम चर्चा कर रहे थे। बीज निगम ही आधार बीज और ये जो अनुवांशिक जितनी भी बीज की आप श्रेणियां बता रहे हैं ये वहां से प्रोवाइड होगा। जी जी।
बिल्कुल, जो भी बीज उत्पादन लेगा किसान उसको आधार बीज, और प्रजनक बीज दोनों बीज निगम से मिलेंगे और वहाँ से प्राप्त करके ही उसे अपने खेत में लगाना होगा बीज उत्पादन करने के लिए।
प्रजनक बीज। जी, जी। और इसको भी क्या बीजोपचार करना पड़ेगा इसका भी?
जी, वो साथ में ही देंगे बीज उपचार करने के लिए। उसके साथ में जो भी बीज उपचार के लिए हमें रसायन यूज में लेने, तो वो जितने बीज आप लेके आएंगे उस क्वांटिटी का साथ में ही उस मात्रा का बीज उपचार के लिए एक पैकेट बना के देंगे, जिसको आपको उपचारित करके ही बोना है इस बीज को।
हम्म। हम्म। जी। जी, जी। उपचारित करके बोने के बाद की क्या अवस्थाएं होंगी, क्या-क्या उनको ध्यान रखना होगा? क्योंकि सिर्फ बुआई कर देना उद्देश्य नहीं है, जब बीज उत्पादन ले रहे हैं तो हर स्तर पर निगरानी की आवश्यकता होगी।
जी, तो सबसे पहला जो स्टेप है उस किसान को, इसके अंदर हम कहते हैं कि हमें पृथक्करण दूरी अपनानी होगी, क्योंकि फसल में भी एक फसल से दूसरी फसल के साथ में दूसरी किस्म किसान लगा लेता है तो उससे वो कंटामिनेट हो जाएगी।
जी। हम्म।
तो उस केस में किसान को क्या करना पड़ेगा कि एक पृथक्करण दूरी अपनानी पड़ेगी और उस पृथक्करण दूरी सब फसल के लिए अलग अलग है।
हम्म।
जैसे गेहूं का बीज उत्पादन करता है या अब जैसे फसलें जो अपने खरीफ में आ रही है, मूंग का बीज उत्पादन करना है तो 10 मीटर का पृथक्करण दूरी रखना होगा।
हम्म।
जैसे बाजरा का बीज उत्पादन कोई किसान करना चाहता है तो उसको 100 मीटर, 200 मीटर का पृथक्करण दूरी रखनी होगी और कोई किसान गवार का बीज उत्पादन करता है तो उसको 10 मीटर का पृथक्करण दूरी रखनी होगी।
जी, जी। एक बात मुझे समझ में आई इसमें कि किसान साथी कई बार मिलवा फसल कर लेते हैं, एक फसल के साथ दूसरी फसल का बीज भी काम में ले लेते हैं, तो ऐसा ना करें, आप ये कहना चाहते हैं?
बिल्कुल, बीज उत्पादन के लिए किसान को प्योर फसल बोनी पड़ेगी, शुद्ध फसल।
जी।
उसके अंदर न तो वो मिक्स क्रॉपिंग को, मिश्रित खेती को अपना सकता है, न दूसरी जो भी बीज में बो सकता है।
हम्म, हम्म।
इसके लिए जो भी हम बीज उत्पादन करेंगे, प्रमाणीकरण तभी होगा जब उसको शुद्ध बीज लगाएगा।
और ये विभाग के साथ, कृषि विभाग के साथ जुड़ाव होगा, इसमें निगरानी रहेगी विभाग की और पूरा निरीक्षण भी होगा ताकि वो सही उत्पादन ले सकें, ऐसा है सर?
जी बिल्कुल है।
जी।
और उसका जो निरीक्षण होगा उसके अंदर एक हमारा जो संस्था है, प्रमाणीकरण संस्था, उसके अधिकारी आएंगे।
हम्म।
साथ में हमारे वहाँ के जो भी लोकल कृषि पर्यवेक्षक या सहायक कृषि अधिकारी है वो भी साथ रहते हैं।
हम्म, हम्म।
और जिस बीज निगम से आपने बीज उत्पादन लिया है उसका बीज अधिकारी भी उसमें साथ में रहता है। तो वो तीनों मिलकर के उसका निरीक्षण करते हैं।
जी, जी।
तो किसी भी संभावना, जो भी मिक्सर की और कोई संभावना होती तो वो किसान को अवगत करवा दिया जाता है और वो किसान सभी इनको स्टैंडर्ड को अपनाता है तभी वो पास होता है, अन्यथा उस फील्ड को वो फेल कर देते हैं, वो बीज उत्पादन सफल नहीं माना जाता है।
हम्म। जी, जी। तो इसके लिए थोड़ा सजग रहने की भी ज़रूरत है किसान साथियों को।
सजग रहने की जरूरत
अब एक बड़ी समस्या ये आती है कि हमारे राजस्थान का जो मौसम है वो बहुत ही चौंकाने वाला मौसम है, कभी तेज़ बारिश, कभी तेज़ गर्मी और कभी सर्दी।
जी।
तो ऐसे मौसम में बीज उत्पादन, जैसे इस रबी खरीफ की हम बात करें तो ऐसे मौसम में रोग हैं, बीमारियां ये भी बहुत होती हैं, तो ऐसे में क्या रसायनों का इस्तेमाल करें या उनका नियंत्रण कैसे करें इसके लिए?
हमें जो भी सबसे पहला तो जो भी बीज उत्पादन कार्यक्रम हम अपनाते हैं उसमें किसान को बाध्य करते हैं कि आपको बीज उपचार करना ही करना है।
हम्म।
तो आधी समस्या तो हमारी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। और दूसरा फिर जहाँ जहाँ हम बीज उत्पादन कर रहे हैं उसके अंदर हर एक फसल वाइज जहाँ पे रोगों की बात है या इनकी कीड़ों की बात है तो उसके लिए अलग अलग रसायन का प्रयोग करना होता है और वो समय समय पे हमारा बीज अधिकारी उनको अवगत करवाता रहता है फसलों अनुसार।
जी, जी। मतलब वो अधिकारियों से संपर्क करने के बाद ही रसायनों का इस्तेमाल करें।
बिल्कुल इस्तेमाल करें।
जी, जी, ये बहुत अहम है।
जी
अब हम बात करते हैं कि जैसे बीज उत्पादन कार्यक्रम तो ले लिया, लेकिन कई बार किसान साथी जो है वो नए आने वाले समय के लिए भी बीज को सुरक्षित भंडारित करके रखना चाहते हैं ताकि वो आगामी समय में भी उत्पादन ले सकें और बीज विक्रेता के तौर पर भी वो बीज बेच सकें।
जी।
तो भंडारण भी एक बड़ा चुनौतीपूर्ण कार्य है, इसको कैसे सुरक्षित रखें?
देख कि, किसान भाइयों, सबसे अहम चीज़ हमारी है बीज को सुरक्षित रखना, क्योंकि हमने इस समय जो पिछली फसल जब हमने काटी थी उस समय से लेकर नई फसल हम जब बो रहे हैं तब तक उस बीज को भंडारित करके रखना।
हम्म। जी।
और उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बात है कि हम उस फसल की जब कटाई करें तो उसके अंदर उचित नमी रखें, जो कम से कम नमी है, और उसके बाद में भी उसको पूरा सुखा करके और जिस जगह पे हमारे घर के अंदर हम भंडारण कर रहे हैं उसके अंदर हवा का आवागमन होना जरूरी है।
हम्म।
सबसे महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि जो बीज है हमारा वो बीज सांस लेता है।
जी, जी।
किसान भाई को ये समझना होगा कि जो बीज है वो सांस लेता है जब भी वो जिंदा रहता है, तभी वो वापस उगेगा। तो हमेशा कई बार किसान भाई क्या करते हैं, प्लास्टिक की थैली में या प्लास्टिक के कट्टे में उस बीज को पैक करके रख देते हैं, तो उससे उसमें हवा का आवागमन नहीं होता, ऑक्सीजन नहीं मिलती है और उससे धीरे धीरे उसका जो अंकुरण है वो घटता जाता है और वो खराब हो जाता है बीज।
हम्म। जी, जी।
तो उसका विशेष तौर से किसान को ध्यान रखना।
जी।
हमारे भंडारण का मतलब ही यही है कि जो हमने फसल काटी थी उस समय जैसी क्वालिटी थी हमारे बीज की, वही गुणवत्ता हमें बुआई करने तक बनी रहे, ये ध्यान में रखना किसान।
जी, जी। किसान साथियों को हम यहाँ ये भी बता दें कि ये जो बीज के भंडारण की बात हो रही है, ये सामान्य बीज के भंडारण की बात नहीं हो रही है। ये जो बीज उत्पादन में जो आपने बीज उत्पादित किया है, ये उस बीज के भंडारण की हम यहाँ बात कर रहे हैं। ये विशेष बीज होता है और आपने एक जो बात कही कि प्लास्टिक के कट्टों में या प्लास्टिक की थैलियों में या जहाँ भी ऐसा एनवायरनमेंट है जहाँ पर बीज सेफ नहीं है, तो क्या उनके अंकुरित होने की संभावना पूरी तरह खत्म हो जाती है, वो बीज बिल्कुल काम में नहीं आ सकता?
नहीं, उसमें जैसे फसलों पे डिपेंड करता है। जैसे हमारी जैसे मूंगफली की फसल की हम बात करें तो इसमें भी बीज अलग-अलग अवस्था के होते हैं।
जी, जी।
तो मूंगफली जैसे जो जल्दी खराब होने वाले बीज हैं वो तो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है उनका अंकुरण, लेकिन जैसे हमारे सरसों वगैरह में हैं जो छोटे बीज हैं उनमें धीरे-धीरे उस वो ख़त्म होता है।
हम्म। जी, जी, जी। एक और जानकारी लेना चाहेंगे, इसमें प्रसंस्करण की भी कोई संभावनाएं हैं बीज उत्पादन में? तो प्रसंस्करण की कैसे किसान साथी जानकारी ले सकते हैं?
जी देखिए, हम जो प-, जितना भी बीज आता है वो पूरा का पूरा प्रोसेसिंग हुआ हुआ होता है, प्रसंस्करण किया हुआ होता है।
हम्म।
बिना प्रसंस्करण के हम उस बीज को नहीं बेच सकते या नहीं काम में ले सकते।
हम्म।
तो बीज प्रसंस्करण में उसके अंदर जो भी इम्प्योरिटीज़ है, उसके साथ में हमारे फसल के अवशेष हैं, उसके अंदर कंकड़ पत्थर है, उन सबको उसमें से साफ कर दिया जाता है और एकदम ग्रेडिंग कर दी जाती है।
हम्म।
तो ग्रेडेड जो बीज होता है वही हमारा परिष्कृत बीज होता है।
हम्म। जी जी। तो इसका और दूसरा आपने मैंने ये भी जाना है कि बीज की वैधता भी होती है, तो बीज की वैधता क्या होती है, कब तक बीज वैलिड होता है?
देखिए किसान भाइयों, बीज जो है, जैसे हम किसी भी मेडिकल से दवा लेकर के आते हैं तो हम कहते हैं इसकी एक्सपायरी डेट होती है।
जी। एक्सपायरी, जी।
तो किसान भाइयों, हमें समझना होगा बीज जो है, बीज की भी वैधता होती है और जो फ्रेश बीज है पिछले साल में पैदा किया उसकी नाइन मंथ, नौ महीने तक उसकी वैधता रहती है और जो हम वापस टेस्टिंग करवाते हैं उसकी छः महीने तक वैधता रहती है।
तो इसका विशेष ध्यान रखें किसान साथी, और खासकर भंडारण करते समय, ताकि बीज जो है वो नष्ट ना हो। डॉक्टर साहब, कार्यक्रम का समय समाप्त हो रहा है, वो कौन-कौन से प्रमुख जानकारी है जो किसान साथियों को बीज उत्पादन में विशेष रूप से ध्यान रखनी चाहिए? कोई टिप्स हैं तो आप जरूर बताएँ।
देखिए किसान भाइयों, जब भी आप बीज खरीदें नया तो सबसे पहले आप ध्यान रखें कि कभी भी बीज बीज के ऊपर जीएसटी नहीं लगती है। आप जहां से भी बीज लें उसका बिल जरूर लें, पहली बात।
हम्म।
दूसरा, बीज की वैधता जरूर देखें, क्योंकि हमारे सरकार ने ये कर रखा है कि कोई भी बीज बिना लेबलिंग के नहीं बिकेगा और उसके ऊपर लेबल लगा हुआ है, उसके ऊपर संपूर्ण जानकारी लिखी हुई है, उसको ध्यान में रखते हुए हमेशा बीज खरीदें और ज़्यादा से ज़्यादा बीज उत्पादन करने की कोशिश करें ताकि अपने किसानों को बीज मिल सके।
जी जी, और अधिकृत विक्रेता से ही खरीदें, ऐसा भी?
जी, हमेशा अधिकृत विक्रेता से बीज खरीदें जिससे उसको पक्का बिल मिल सके।
जी जी, बहुत जी जी, बहुत अहम जानकारियां आपने बीज उत्पादन पर दी हैं। किसान साथियों, इस कार्यक्रम में जितनी भी जानकारियां दी गई हैं आपके लाभ के लिए और बीज उत्पादन से जुड़ी वो तमाम जानकारियां हैं जो आपको पता होनी चाहिए। इस कार्यक्रम का पुनः प्रसारण आज रात साढ़े दस बजे DD RAJASTHAN पर होगा। आप तब भी इस कार्यक्रम में ये जानकारियां पुनः देख सकते हैं। तो जाने से पहले हम यही कहना चाहेंगे कि आपकी जो जानकारियां हैं वो वाकई बहुत काम की हैं और किसान साथी अगर बीज उत्पादन कार्यक्रम लेते हैं तो ये कार्यक्रम उन्हें लाभकारी लगेगा।
जी।
किसान साथियों, हमारे कार्यक्रम का पता है कार्यक्रम Krishi Darshan, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, झालाना डूंगरी, जयपुर। तो आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो आपसे फिर होगी मुलाकात नई जानकारियों के साथ।
नमस्कार।
तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।
नमस्कार।